Last question देखे एक size का How much less is 28 km than this? कभी भी यह question आता है na How much less, how much more? इसका मतलब हमें calculate करना है difference Difference calculate करने का मतलब है हम दोनों को subtract करते हैं बड़ी quantity से, छोटी quantity तो जब भी आपको ऐसा दिख जाए na How much less? यद लगे, how much more? तो इसका मतलब हमें difference ही calculate करना है बड़े मिर से, छोटा, चले calculate करते हैं आपको बताना है कि ये number इससे कितना छोटा है तो देखे, पहला comparison तो इन दोनों चीज़ों का है दोनों ही km होने चाहिए, क्योंकि तभी तो हम subtract करेंगे km है, well and good, अब हम कैसे करेंगे? difference, सीधह आप लिख सकते हैं कि हम यहाँ पर difference calculate कर रहे है difference is 42.6 km, यही बड़ा number है न, क्योंकि यहाँ पर 42.6 है और यहाँ पर कितना है, यहाँ पर actual में 28 km है यानि कि आप अपने decimal place को पूरा करने के लिए 28 के बाद एक 0 लगा सकते है, जैसा कि हमने एक size में सीखा है last तो subtract कर देंगे 0, 4, यहाँ बच्छा 1 तो आपका answer आगया 14.6 km, easy, बस इतना ही calculate करना है